15 अगस्त है, पूरा देश आज़ादी की वर्षगांठ मना रहा है और जो इस आज़ादी को जिनकी बदौलत आज़ादी मिली है उन्नीस सौ सैंतालीस में, जिनकी बदौलत आज़ादी मिली है, उन, उन सभी स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को, उन सभी अमर शहीदों को श्रद्धांजलि दिया जा रहा है। यही नहीं, उसके उस आज़ादी के मिलने के बाद आज़ादी को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए जो सीमा पर सशस्त्र जवान तैनात रहते हैं, जिनकी बदौलत हम घरों में रहकर सुरक्षित अपने आप को महसूस करते हैं, उस आज़ादी को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए जो वो अपनी अपने अपना बलिदान देते हैं, उनको भी नहीं भुलाया जा सकता है। उनके लिए भी उन ऐसे जो भी शहीद हुए हैं सभी को श्रद्धांजलि देते हुए हम नमन करते हैं। और ऐसे में हम इस समय मौजूद हैं अमेठी जनपद के संग्रामपुर ब्लॉक का के ग्राम सभा अमरपुर जोगापुर में, जहां पर एक शहीद का परिवार रहता है। जो ये शहीद हुए थे केदारनाथ मिश्रा जी, जो जीडी से भर्ती हुए थे, सूबेदार मेजर के पद पर थे और जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों से लड़ते लड़ते ये शहीद हुए थे। इनकी जो दो वर्ष 2006 में इनको इनकी शहादत जो है कभी भूला नहीं पाएगा। अमेठी का क्षेत्र देश का जो है वो सब कहीं ना कहीं इनकी शहादत से ऋणी है, क्योंकि निश्चित रूप से ऐसे में हम सीधे उनके घर चलते हैं, उनके जो परिवार के जन हैं उनसे हम बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि आखिर कैसे वो जो है कब क्या उनकी स्थिति रही है। सीधे उनके जो पत्नी हैं वो ये देख सकते हैं कि बगल में उनकी पत्नी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जानेंगे कि आखिर कब वो जो है कैसे वो रहा करते थे, कैसे क्या चीज़ उनका जो है बहुत उनको प्रिय था, सारी चीज़ों पर और वो क्या महसूस कर रही हैं, सारी चीज़ों पर हम सीधे जो है उनको प्रकाश डालते हैं। क्या नाम है आपका सबसे?
उषा देवी।
उषा जी, ये बताइए कि आपके जो पति थे जो है केदारनाथ मिश्रा जी, वो शहीद हुए, किस सन में शहीद हुए थे वो?
हाँ। हाँ। दो हज़ार छः में।
2006 में शहीद हुए थे। तब उनकी आ, कितनी उम्र थी, आ, आपको कुछ अंदाजा है?
पैंतीस साल।
पैंतीस वर्ष की उम्र। कितने बच्चे आपके हैं?
चार बच्चे।
चार बच्चे हैं। क्या लड़के और लड़कियों को अलग अलग किया जाए तो?
हाँ, दो लड़की दो लड़का।
दो लड़की और दो लड़के। तो जब वो शहीद हुए थे उस समय क्या उनकी कोई जो है आ, किसी बच्चे की शादी हुई थी?
नहीं, नहीं हुई।
किस, किसी बच्चे की शादी नहीं हुई थी?
नहीं हुई थी।
तो अच्छा, ये बताइए कि आपको कैसे सूचना मिली और जो है वो शहीद हो गए हैं, तो जो है इस बात की सूचना आपको कैसे मिली?
यहाँ फ़ोन आया था गांव में।
गांव में फोन आया था?
गांव में फ़ोन आया था, घर में फ़ोन नहीं था।
अच्छा, घर में जाहिर सी बात है 2006 की बात है, 2006 में अमूमन किसी के पास फ़ोन नहीं हुआ करता था, तो गांव गांव में उसकी सूचना दी गई, गांव में फ़ोन आया। ये बताइए कि वो आते थे, जब घर आते थे अपने परिवार को लेकर कैसे उनका व्यवहार था, क्या बर्ताव था, बच्चों के लिए वो क्या सोचते थे, कैसे क्या करेंगे?
हम्म। बहुत अच्छा व्यवहार था उनका। हाँ बच्चे के लिए पढ़ाना लिखाना सोचते थे। हाँ।
निश्चित रूप से बच्चों को क्या वो बनाना चाहते थे, क्या कहते थे, कहाँ पढ़ाएंगे, क्या बनाएंगे?
हाँ वहीं दिल्ली में ट्रांसफ़र लिए थे वहीं पढ़ाने के लिए बोल रहे थे।
अच्छा, जब शहीद हुए तो उस समय वो कहाँ पर थे?
जम्मू कश्मीर में।
जम्मू कश्मीर में। वह जम्मू कश्मीर में थे, दिल्ली में उन्होंने ट्रांसफ़र लिया था, हालांकि वो ट्रांसफ़र पर नहीं पहुंचे थे और उसी समय आतंकवादी के हमले में उनको जो है वह वीर गति को प्राप्त हुए और वहीं पर रहकर वह बच्चों को साथ लेकर, फैमिली को साथ लेकर वह अपना पढ़ा लिखा कर एक अच्छा नागरिक बनाना चाहते थे। निश्चित रूप से और भी तमाम चीज़ें हैं, उन सारी चीज़ों पर हम फोकस डालेंगे, क्योंकि आज का जो दिन है वो निश्चित रूप से शहीदों के लिए ही है, शहीदों को नमन। ऐसे में शहीदों को जो सुविधाएं, उनके परिजनों को जो सरकार के द्वारा प्रदत्त सुविधाएं मिलनी चाहिए वो हम मिली कि नहीं मिली, उन सब की जानकारी हम जो है लेंगे। उनके और भी जो है बेटे हैं, बेटी हैं, भाई हैं, जो भी परिजन हैं, उनसे हम उसकी जानकारी लेंगे। सीधे हम चलते हैं, उनके जो बेटे हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम कृष्णकांत मिश्रा।
मिश्रा जी, कृष्णकांत जी, ये बताइए कि पिताजी आपके जब जो है शहीद हुए थे उस समय आपकी उम्र कितनी रही होगी?
वो पाँच या छः साल लमसम।
पा, पाँच या छः वर्ष जो है आपकी उम्र रही है। तो ये बताइए कि आप जो है कैसा महसूस करते हैं उनको जो है आज की उसमें देखा जाए तो? निश्चित रूप से यह बड़ा ही गंभीर क्षण होता है। उन्हीं यादों को ताज़ा करने के बाद जो परिजन प्रियजन होते हैं उनके मुंह से आवाज़ नहीं निकलती है, कहीं ना कहीं उनका गला रुंध जाता है। और चूंकि वो यादें जब उस, उस पिता की यादें जिन जो जिसको कहा जाता है कि आकाश के समान पिता होता है, पिता है तो सारी दुनिया के में सपने हैं और सारी दुनिया के सारी चीज़ें, सारे खिलौने अपने हैं। तो निश्चित रूप से जो है उस उस क्षण को याद करने के बाद आवाज़ें निकलना बड़ा ही दुर्लभ कार्य होता है। निश्चित रूप से ये बताइए कि आप आगे क्या कर रहे हैं इस समय?
हम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से बीए कर रहे हैं।
इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से बीए कर रहे हैं, तो आप क्या बनना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं?
तो बस पढ़ना क्या चाहते हैं, बस वही पापा की नौकरी, उसी के लिए टेंशन है, मिल जाएगी तो ठीक हो जाएगा सब।
निश्चित रूप से पिताजी की नौकरी का जो शहादत हुई है उसके बाद से अभी परिवार में किसी को नौकरी नहीं मिली है। और सरकार के द्वारा क्या सुविधाएं दी गई हैं उससे भी हम जानेंगे। ये भी उनके दूसरे पुत्र हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शशिकांत मिश्रा है।
शशिकांत जी, ये बताओ कि क्या आप करते हो?
मैं भी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन सेकेंड ईयर बीकॉम कर रहा हूँ।
हाँ, बीकॉम सेकेंड ईयर कर रहे हैं। आप क्या, आप जो है आप पिताजी के पदचिन्हों पर चलकर क्या बनना चाहते हैं?
मतलब जब मेरे पिताजी शहीद हुए तो मैं काफ़ी छोटा था।
आराम से यार हड़बड़ा।
दो ईयर का तो कुछ जानता नहीं हूँ। कुछ जानता नहीं हूँ। जब मेरे मामा की डेड बॉडी आई थी तो मैं उनकी डेड बॉडी देख नहीं पाता था। तो छत के ऊपर से दीवारों पे चढ़ के धीरे धीरे से देखता था, तब भी नहीं देख पाता था। तो एक ऑफिसर आए थे, उन्होंने मुझको बुलाया काफ़ी सारे मुझको जो राइफल वगैरह थी उसकी उसकी मतलब गोलियों को लोग मुझको दिखाते थे। बहुत छोटा था, मैं जानता नहीं था, पापा मेरे शहीद हुए।
उस समय उस समय आपकी उम्र कितनी थी?
उस समय मेरी उम्र तीन तीन साल थी और मैं कुछ जानता नहीं हूँ और पिताजी मेरे नहीं रहे, ये बहुत मतलब बहुत दुख की बात है।
तीन चार साल के होंगे सर बस।
एहसास होता है कि गाँव में सभी के पिता हैं, हमारे पिता नहीं है, इस एहसास होता है।
निश्चित रूप से एक तीन साल का अबोध बालक उसके दिल पर क्या गुजरेगी यह आप खुद ही स्वयं ही समझ सकते हैं। ऐसे में उनके भाई हैं, उनसे हम जानेंगे। चूंकि निश्चित रूप से परिवार के लिए ये बहुत ही दुखदाई दिन है कि जो है आज उसके पिता नहीं है, आज जो है जो कमाने वाला था, जो घर का एक मुखिया था, जिसके भरोसे पूरा परिवार था, वह परिवार जो है आज मौजूद नहीं है, जिसके जिसको जो है सब लोग मिस कर रहे हैं, सारे बच्चे मिस कर रहे हैं, पत्नी मिस कर रही है, भाई उनके साथ मौजूद है। ऐसे में सीधे हम भाई के पास चलते हैं। भैया क्या नाम है आपका?
रामकिशन मिश्रा सर।
मिश्रा जी, आप उनके छोटे भाई हैं।
जी सर।
कितने भाई आप हैं?
हम सर दो तीन भाई हैं सर।
तीन भाई हैं। आ, वो सबसे बड़े थे?
सबसे बड़े थे सर।
सबसे बड़े भाई थे। तो जो है पिताजी माताजी आपके हैं?
पिताजी नहीं हैं सर, माता श्री हैं।
माताजी हैं, पिताजी नहीं हैं। ये बताइए कि सरकार के जो शहीद हुए आपके बड़े भाई, सरकार के द्वारा तमाम शहीदों को सुविधाएं दी जाती हैं, आपको क्या सुविधाएं मिली हैं?
जी सर। जी सर।
आपको कुछ सुविधा मिली है कि नहीं मिली है?
सर सरकार की तरफ से तो अब जो सेंट्रल की तरफ से था, जो भी पैसे थे उनके वो मिले थे, बाकी और राज्य सरकार की तरफ से तो कुछ भी नहीं मिला सर। यहाँ तक स्मारक बना हुआ है वो भी अभी टूटी फूटी की हालत में है, जो कि वहाँ मतलब अभी देख भी नहीं सकते कि हाँ किस तरीके का मतलब बना हुआ है वो। बड़ा अजीब सा फील होता है। तो हम छब्बीस जनवरी को गए थे वहाँ, अपना आए थे तो गणतंत्र दिवस वगैरह मनाए, थोड़ा बहुत सफाई सुफाई किए और बाकी अभी इतना ही है सर वहाँ, बाकी और कुछ नहीं, कोई सुविधा नहीं मिली हुई है जो कि शहीद परिवार को मिलनी चाहिए सर।
शहीद परिवार को मिलनी चाहिए। वर्ष 2006 में भाई आपके शहीद हुए हैं और 2006 से तमाम सरकारें आई गईं जो है केंद्र और राज्य में, लेकिन किसी सरकारों ने ध्यान नहीं दिया। कोई नेता आपके यहाँ आया था कि नहीं आया था?
सर नेताजी आए थे हमारे, राहुल जी आए थे हमारे घर आके गए थे सर, रानी ममता सिंह जी आई थी हमारे घर। तो गांव के लोगों ने सब लोगों का आदर सत्कार किया, सबको बैठा है यहाँ पे सर, लेकिन उन्होंने हमारे परिवार के लिए कुछ नहीं सोचा, ना कुछ करने के बारे में बात किया। यहाँ इनको राहुल जी ने हमें नौकरी के लिए बात किया था सर कि हम आपके छोटे लड़के को नौकरी देंगे, लेकिन उन्होंने कुछ मतलब हम लोग वो लेटर बार बार अपने पिताश्री के कहने के बाद में जाते थे, लेकिन उनके गार्ड्स लोग होते थे, है नहीं, यहाँ है, वहाँ है, मीटिंग में है, हम मिल भी नहीं पाते थे ना सर, ना उस लेटर का कुछ जवाब मिला। फिर तंग हो गया मैं सर आ जाके तुगलक तक मैं गया हूँ दिल्ली तक सर, लेकिन कुछ कोई काम नहीं हुआ तो हम लोग हार के बैठ गए। और उस टाइम बंस गोपाल मौर्य जी ने सर पाँच बीघे का ज़मीन देने के लिए आवंटन किया था कि शहीद के श्रमिक को हम पाँच बीघा ज़मीन देंगे, जो कि अभी हमारे भाभी जी को सर सिर्फ सत्रह बिस्सों का कब्जा मिला है, बाकी पाँच बीघे में सत्रह हिस्सा ही मिला, बाकी और कुछ नहीं मिला सर। ना ही कोई पेट्रोल पंप सर, ना कोई गै केरोसिन ऑयल के पंप सर, ना ही गैस एजेंसीज और ना ही कोई आवास, ना ही मतलब कोई इस तरीके से जो ग्राम पंचायत के भी हैसियत से एक पेयजल की व्यवस्था नहीं है सर हमारे घर में कि हम पानी अपने नलके से पानी भर लें या दस लोग भरते हैं, हम लोग भी इतनी दूर जाते हैं, आपको खुद रास्ता दिखेगा सर कि जाने का रास्ता नहीं है। हमारे दरवाजे आप अगर आना चाहें तो ढंग से आप बारिश में तो कतई नहीं आ सकते सर, जो कि अभी फ़िलहाल वही सीन चल रहा है सर यहाँ का।
शहीदों के लिए सबसे पहले ये होता है कि शहीद द्वार और जो है शहीद के घर तक पहुँचने के लिए सड़क बनाई जाए। तो ऐसे में क्या शहीद द्वार आपके यहाँ बना है या आपके घर तक पहुँचने के लिए सड़क बनाई गई है कि नहीं?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोगों के घर पहुँचने के लिए तो रास्ता नहीं है। हम लोग जिस रास्ते से जाते हैं वो भी सर अदर कास्ट की ज़मीन है, बाग है उनकी, अगर वो कल को खाई बना देते हैं सर तो हम लोगों का रास्ता बंद हो जाता है सर। हम लोग फिर कहीं से निकलने के लिए मान लीजिए रास्ता नहीं है सर यहाँ, ना ही गेट बना हुआ है, ना ही रोड बना हुआ है सर।
तो आप अच्छा सरकार से क्या मांग करना चाहते हैं?
तो कुछ नहीं सर, अब यही सरकार से कहेंगे कि हम लोगों को आने जाने के लिए कम से कम एक रास्ता मिल जाए सर, और हमारे भाई साहब को जो स्मारक बना हुआ है थोड़ा सा उसका सुंदरीकरण हो जाए और जीर्णोद्धार उसका अच्छा तौर मूर्ति के लिए हम बिना निवेदन करेंगे कि हमारी सरकार उसके बारे में ज़्यादा सोचे।
निश्चित रूप से जो शहीद होते हैं वो हो, शहीद होकर भी लोगों के दिलों में जिंदा रहते हैं। ऐसे में जो है निश्चित परिवार के साथ जो तकलीफ होती है, एक बिटिया है उनकी जो आ, साथ में है, उससे भी हम कुछ बात करेंगे। बेटा क्या नाम है?
सुषमा मिश्रा।
सुषमा, ये बताओ कि पिताजी आपके नहीं रहे, आप कैसा, आप क्या लगता है आपको?
सर बहुत बुरा लगता है क्योंकि सब सब जितनी सारी लड़कियाँ हैं गाँव में सबके पिताजी हैं, मेरे पिताजी हैं नहीं। ये सोचकर बहुत बुरा लगता है बट ये सोचते हैं कि पिताजी मेरे शहीद हुए हैं, कितने जवानों के साथ गए हैं, उनको बहुत मेरा बड़ा सलाम करते हैं हम। पिताजी मेरे बहुत महान थे, बच्चों के बारे में बहुत सोचते थे सर, परिवार लेकर बहुत चलते थे, बस यही सब था पिताजी मेरे सोचते हैं।
आप आप आ, क्या करती हैं?
सर इस समय मैं बी टी सी कर रही हूँ, कंप्लीट हो गया है, तैयारी कर रही हूँ।
बीटीसी आपने कंप्लीट कर लिया है, तैयारी कर रही हैं। क्या आप क्या जो है जो कुछ आपने सोचा है कि क्या कुछ बनना चाहती हैं?
हाँ सर, मैं सोची हूँ यही कि मैं टीचर बनूँगी।
टी, टीचर बनकर क्या करेंगी जो है?
सर, टीचर बनेंगे बच्चों को देख रेख में, बच्चों का पढ़ाई भविष्य के बारे में। मैं भी जब ऐसे टीचरों से सीख रही हूँ, वैसे मैं भी बच्चों को दूँगी।
निश्चित रूप से टीचर बनकर, अध्यापक बनकर देश और समाज को शिक्षित करना ये बहुत बड़ा कार्य है। किसी को शिक्षा देना निश्चित रूप से बहुत बड़ा कार्य होता है और वो शिक्षा देने वाला गुरु जो होता है वो भी निसंदेह बहुत बड़ा होता है। तो ऐसे में वह गुरु बनकर जो निश्चित रूप से बच्चों को शिक्षा देना, उनके भविष्य को संवारने का जो है कार्य मन में लेकर वो बीटीसी बिटिया ने करा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि सरकारें आती जाती हैं, तमाम तरह की जो शहीद को जो तमाम सुविधाएं देने की बात कही जाती हैं, लेकिन आप देख सकते हैं कि यह जो है यह ऐसा परिवार है जिसको अभी तक सारी सुविधाओं से मरहूम रखा गया, महरूम रखा गया। कहीं ना कहीं जो है जो राहुल गांधी यहाँ इस घर तक आए और देखा, उन्होंने जो वादा किया था उस वादे को नहीं पूरा हुआ। तमाम सरकारें आई गई, उत्तर प्रदेश में अगर बात करें तो सपा, बसपा, भाजपा सब सरकारें आई, लेकिन किसी का नहीं। केंद्र में वहाँ तक 2014 तक कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, उसके बाद बीजेपी की गवर्नमेंट आई, लेकिन ऐसे वीर सपूतों को, ऐसे रणबांकुरों को जो देश के लिए शहीद हुए हैं, जिनका जिनकी जिन्होंने अपने प्राण का न्यौछावर किया है, जिनके परिजन जो है किसी ने अपना पिता खोया है तो किसी ने अपना सुहाग खोया है, किसी ने भाई खोया है तो किसी ने बेटा खोया है। खोया तो हर व्यक्ति ने है, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं उसकी भरपाई तो कोई कर नहीं सकता है। लेकिन उसके बाद उनको कहीं ना कहीं मरहम लगाने का जो उपक्रम होता है, शहीद द्वार, शहीद के घर तक सड़क और शहीद स्मारक बनाया जाए, लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई भी चीज़ नहीं दिखाई पड़ती है। अभी जिस सड़क से हम आपको बता दें कि हम आए हैं, वह सड़क भी आने लायक नहीं है, पैदल चलने की स्थिति में नहीं है। पक्की सड़क कौन कहे, द्वार तो कहीं आई नहीं है। ऐसे सरकारों को ये निर्देश दिया गया, सरकारों को द्वारा निर्देश दिया जाता है ऐसा जो है स्मारक बनाया जाए, ऐसा शहीद का द्वार बनाया जाए कि वहां पर पहुंचने वाला कोई भी व्यक्ति वो यह जान सके कि हाँ, इस गांव में कोई शहीद हुआ है, कोई सेना में था, कोई जो है देश के लिए मर मिटा है, जिससे उस निश्चित रूप से वह धीरे धीरे लोगों के अंदर प्रेरणा स्रोत बने और भी लोग इस तरह के जो है देश के लिए मर मिटने को तैयार रहें। लेकिन वो वो दिया बुझ गया तो बुझ गया, उसको जलाने का किसी ने प्रयास नहीं किया। निश्चित रूप से यह सरकार का बड़ा ही फेल्योर है जो इस तरह से उपेक्षित रखा गया है। और यह देखने वाली बात होगी कि आखिर कब तक ऐसे परिवारों को उपेक्षित रखा जाता है और कब इनका जो इनकी जो हक है, वो शहीद का जो हक है उस हक को दिया जाता है। ऐसे में सब दोषी है, सरकार दोषी है, शासन तंत्र, प्रजातंत्र जो भी है, शासन प्रशासन सारे दोषी हैं। जिस तरह से उनका परिवार बोल रहा है कि हाँ, एसडीएम वंशगोपाल मौर्य उस समय थे, तत्कालीन एसडीएम, उन्होंने पाँच बीघे जमीन के लिए वादा किया था, लेकिन आज तक उस परिवार को पाँच बीघे जमीन भी नहीं हासिल हो सकी। मिली है तो अब जमीन के नाम पर सिर्फ और सिर्फ सत्रह बिस्वा की जमीन उनको मिली है, इसके अलावा और कोई भी कार्य नहीं हुआ है। तो निश्चित रूप से ये बड़ा ही खेद का विषय है। और आज हम पंद्रह अगस्त के इस पावन अवसर पर जो शहीदों को नमन कर रहे हैं, शहीदों को याद कर रहे हैं, लेकिन उन शहीदों के परिवारों को भी नहीं भूला, भूलना चाहिए हमको निश्चित रूप से, क्योंकि शहीद तो शहीद हो गए, लेकिन उसी के पीछे उनका परिवार दिन प्रतिदिन शहीद हो रहा है। इसको आखिर देखने वाला कौन? कैमरा पर्सन मोहन ठाकुर के साथ लोकेश त्रिपाठी, LIVE TODAY, अमेठी।